ईरान के पावरफुल धार्मिक नेता Ayatollah Abbas Ali Soleimani की आज एक हमले में मौत हो गई। Ayatollah Abbas Ali Soleimani Iran के सबसे प्रभावी व्यक्तियों में से एक थे। वे सिर्फ एक धार्मिक नेता ही नहीं बल्कि विशेषज्ञों की एक असेंबली के मेंबर भी थे। ये असेंबली ईरान के सबसे प्रमुख नेता का चुनाव करती है। रिपोर्ट के मुताबिक Ayatollah Abbas Ali Soleimani पर आज बुधवार 26 अप्रैल को ईरानी समय के अनुसार सुबह हमला हुआ था, जिसमें वह बच नहीं सके। रिपोर्ट के मुताबिक Ayatollah Abbas Ali Soleimani पर हमला करने वाला शख्स हिरासत में है। ये हमला बाबोलसर शहर में हुआ, जो ईरान के माज़ांदरन राज्य में स्थित है। हमले की वजह का खुलासा अभी तक नहीं हो पाया है, लेकिन रिपोर्ट के मुताबिक हमलावर Ayatollah Abbas Ali Soleimani पर ताबड़तोड़ फायरिंग कर रहा था, जिससे उनकी मौके पर ही मौत हो गई। Ayatollah Abbas Ali Soleimani की उम्र 75 साल थी। मौत के बाद उनके समर्थकों में भारी गुस्सा है। लंबे समय तक राजनीति में सक्रिय रहे Ayatollah Abbas Ali Soleimani एक इमाम भी थे। ईरान के कुछ शहरों में वह जुम्मे की नमाज अदा करने में मुख्य भूमिका निभाते थे। कशान शहर में Ayatollah Abbas Ali Soleimani जुम्मे की नमाज अदा करने वाले मुख्य इमाम थे।